सोलन में इस लोगडा के स्मीव लगते गाउं जोखडी के निवासी बेहत दुखी और चिंतित हैं। सड़क से गिरा दिये जाते हैं जो गाउं बासियों के खेतों तक पहुंच रहे हैं। यहां तक कि गाउं बासियों का एक मदर पानी का स्तरोत कई बार इस मलवे के नीचे दब चुका है। उन्हें कहा कि फोरले निर्मान से निकलने बाले मलवे को सड़क से लगतार फैंका जा रहा है जिसकी बज़ा से उनके खेत पूरी तरह से बरबाद हो रहे हैं। उनके प्राकृतिक पानी के स्तरोत भी खतम होने की गगार पर हैं। इसके लिए बे मुख्यमंत्री को 1100 निमबर पर शिकायत कर चुके हैं लेकिन बहां से उन्हें ये कहकर टाल दिया है कि बे इस तरह की शिकायतें इस योजना के तहत नहीं लेते हैं। ऐसे में उन्हें ये समझ नहीं आ रहा कि आखिर बै अपनी शिकायत किसको जा कर दे जिला प्रशासन उनकी कोई सुनबाई नहीं कर रहा है जिसके चलते उनके खेत उनकी नजरों के सामने मिट्टी के मलवे के नीचे दबते चा रहे हैं। सब्सक्राइब जोषान ऄोड़ास्य विर्स एक खेते बैसे से में परता है है। अब इतने दिनों से ना हम कोई फसल लगा सकते हैं, डर के मारे सारा मलवा हमारी फसल को तबाह कर देगा। इतना मलवा है कि पानी भी कभी भी तबाह हो सकता है, ना मारे को पीने का पानी यहां पर ना खेट की संजाई के लिए पानी है। खीन जान का देगा सकते हैं, बारिष में सारे उपर से जो तीन चार नालों का पानी जो इकठा आता है। इसे मुल्व सब खेत नानों का दबने का डर रधा है, अपनी जान का भी डर रधा है, कभी हम पानी लेने नहीं जा सकते हैं। जादा अगर बरसात होएगी तो हमारा पानी और हमारी जमीन का जो है नामों निशान मिटा देगा जी जितना भारी ये मलुआ है आ रहा है जी और समस्थे हमारी यही है जी कि हमारी जो जमीन है पानी है और जान मालका जो हमारे को बहुत जादा खतर है जी है परदान सरकार से हमारी यही प्रातना सरकार से हैं जी हमने मुख्य मंतरी संकलब शकायत योजना में 11 सुनमबर पे भी शिकायत दर्जकराई पारी है जल्दी से जल्दी इसके उपर कोई कारोई की जाेगी алеकिन काफी दिनों के उनले यह कहां कि हम इसके उपर कोई कारोई नहीं कर सकते हैं आप कहीं और ilar合 हमारे को चिंदा यह इस तारीए है किसी भी टाइम हमारा ये जमीन जो है बिलकुल पूरे तरिके से बरबाद हो सकती है कि मीरे नाम नवीता है मैं जो ख्रीक की रहने वाले हूं और यह मन्मवा फॉर लाइन से आरा है बहुत जादमात्रह में फैन करें तो इससे हमारे खेत खराब हो रहे हैं पानी के टैंक पीने का पानी मुझारा करें उससे बाकी तेंकों को भी दबने का खत्रा है, बाकी खेतों में भी मलवा जाने का खत्रा है जब बारिश होती है तो मितलब यह मलवा बहुत तेजी से आता है तो जिससे यह एकि खेत जो खेत है नीचे को वो सारी खराब होने के बहुत जादा चाहिए जिबीन है इसे जो है हमारे इस फॉर्वे के मलबे से जो है हमारा काफी नुकसान हो चुका है और साथ में हमारे खेत है बाड़ी है यही हमारा सौर्स है इससे हम जिबीनों में फसल लगाते हैं और यही हमारी रोजगारी है अगर हमारे पास यह ना होए तो हम भूखे भी मर सकते हैं और बच्चे हमारे छोटे छोटे बच्चे हम इसी से गुजारा करते हैं